रिसेंटली देख सकते हो भाई, यहाँ पर कल की और आज की दोनों की ही मैं आपको प्रूफ दिखाने वाला हूँ, लेकिन अमाउंट देखो चार हज़ार रुपये का है, मतलब चार हज़ार अट्ठाईस रुपये का Loan अमाउंट है। लेकिन इसके साथ अगर आपको मैं दिखाऊँ, यहाँ पर भाई रीपेमेंट किया गया है, माई क्रेडिट एप्लीकेशन का नाम है और इस एप्लीकेशन की रीपेमेंट हुई है, तब जाकर जो है लिमिट इंक्रीज हुई है और डिस्पर्स हुआ है बैंक खाते में दो हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये। प्लेटफॉर्म फीस लग गया आपका आठ सौ रुपये, प्लस प्रोसेसिंग फ़ीस दो सौ चालीस रुपये, इंक्लूड जीएसटी एक सौ अट्ठासी और रेट ऑफ इंटरेस्ट अट्ठाईस रुपये। हालांकि देखिए ये नॉन एनबीएफसी कैटेगरी में नहीं आती, ये चाइना की एप्लीकेशन है, क्योंकि चाइना की पहचान ही होती है सात दिन। सो, अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर पहले भाई लिया गया तीन हज़ार रुपये का Loan, ठीक है, ये पेड हो गया। उसके बाद नेक्स्ट Loan अमाउंट फिर लिया गया तीन हज़ार रुपये का Loan और ये भी पेड हो गया। देन इसके बाद यहाँ पे लास्ट जो Loan अमाउंट है अभी जो अभी तक का जो हिस्ट्री है वो है चार हज़ार रुपये की। डन इसके बाद यहाँ पे कोई दोबारा Loan नहीं लिया गया, दस सीट। बट अगर आप लोगों को यहाँ पर मान लीजिए सपोज डेट अप्लाई करना है तो भाई शुरू में मिलेगा तीन हज़ार रुपये का, ये एक प्रूफ है क्योंकि फर्स्ट टाइम मिलेगा तीन हज़ार रुपये का और रीपेमेंट करनी होगी आपको तीन हज़ार अट्ठाईस रुपये की। और जैसे ही आप इसकी पेमेंट कर दोगे, लाइक मान लीजिए इसकी पेमेंट कर दोगे तो जाकर आपको मिलेगा चार हज़ार रुपये का, लेकिन इसके लिए भी आप लोगों को दो बारी रीपेमेंट करना होगा। तो मुझे कहीं ना कहीं ये प्रॉफिट तो नहीं दिख रहा, लॉस ही से दिख रहा है, क्योंकि तीन हज़ार रुपये का Loan में बैंक खाते में कितना आता है, आप देखिए चार हज़ार अट्ठाईस रुपये में तो सत्ताईस सौ बहत्तर रुपये ये दे रहे हैं। हालांकि अगर इन्होंने तीन हज़ार रुपये की पेमेंट भी की होगी तब भी इनको तीन सौ रुपये का ढाई सौ रुपये का लॉस है, कहीं ना कहीं यहाँ तो वैसे भी लॉस है। और यहाँ पे तीन हज़ार रुपये के Loan में सोलह सौ पचास रुपये बैंक खाते में आते हैं, तो ये भी एक लॉस है। तो ये सिर्फ लॉस सर्कल है। अगर आप देखोगे ना कि भाई अगर आपने सोलह सौ पचास रुपये रिसीव किए हैं तो बाकी का फंड आपने जेब से ही लगाया होगा ना रिपेमेंट करने के लिए, आप लोग देख सकते हो। और सेकंड बार में भी सेम ही प्रोसेस हुआ, तो मतलब सोलह सौ सोलह सौ तीन हज़ार रुपये का लॉस तो वैसे ही हो गया आपका। उसके बाद आपने तीन हज़ार का प्रॉफिट, तीन हज़ार रुपये का ये किया पेमेंट, उसके बाद दोबारा यहाँ पे देखिए लिमिट इंक्रीज करके इन्होंने चार हज़ार का दे दिया, लेकिन यहाँ पर भी लॉस हुआ। कहीं लग रहा है कि आपको प्रॉफिट हुआ है? मुझे तो सात दिन की किसी भी Loan एप्लीकेशन में कहीं भी रीपेमेंट करने पे प्रॉफिट नहीं दिखता, ये है इसका प्रूफ। अगर आपको फिर भी डाउट है ना कि भैया अगर हम रीपेमेंट करेंगे सात दिन का तो प्रॉफिट लेवल में आएगा, नहीं, सिंगल प्रोडक्ट जिसमें सिंगल प्रोडक्ट होता है ना, सिंगल जो मल्टीपल एप्लीकेशन नहीं सिंगल एप्लीकेशन होती है, उन्होंने कभी बेनिफिट नहीं होता, सिर्फ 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 मल्टीपल में होता है, जिसमें आपको मल्टीपल प्रोडक्ट्स हो रहे हैं, डिफरेंस अमाउंट्स होते हैं, डिफरेंट टर्नओवर्स होते हैं, डिफरेंस प्रोडक्ट नेम्स होते हैं, उसमें आपको प्रॉफिट आ सकता है। अदरवाइज आप कितनी भी कोशिश कर लो इसमें नहीं आएगा।